तो बड़ा मुद्दा होने चाहिए, क्योंकि अगर पेपर लीग होता है, क्योंकि जिसमें गैंग बन चुकि है, हर राज्ये के अंदर, बी-ार में अलग गैंग, यूपी में अलग गैंग, मर्देपदेश में आप देख रहे हो, पुरे देश को इलाके लग दिया, के राज जिसमें गैंग बन चुकी है, और वो अलग बात है, गैंगे क्यों मन रही है, वोई देश में अलाज जो है, बेरुजगारी का है, नौकरी के लिए तरज से लोग, और इसमें पर करप्शन हो रहा है, बहुत भेंकर, पर राजिस्तान की सरकार ने जिस परकार से, बनक लग लगते ही, बनक लगते ही जो एक्षन दिया, एसो जी को जिम्वारी सौपी, उर एसो जी ने, मैं समझता हूं, कि बहुत कम समय के अंदर, वो कर दिखाया जिसके कुछ को उमिद नी थी, किसी को उमिद नी थी, तो ये तो एक एसो जी के काम को एपिक्षेट करना चाहिए, कल गुलाप जिन कठायरे जी जो विपक्षेट देता है, उन्होंने भी एक्ष, एसो जी की जाएट को वेलकम किया है, तो मैं समझता हूं कि थोड़ा इंतरा करें, क्योंकि हमने भी एक्षन किये हैं, चाह वो क्रिमिनल नगिलेंची थी, आपना दिक के लापर रहे भी कुल ही इनके काहणी सब कुछ हुआ है, कुछ लोगों के नाव आए भी है, उस्तार भी होई है, उनको बरकार की कारवे की जाएगी, तो सरकाजी तरफ से हाईकोर जच को लेके कमड़ी बनाए गई है, बवश्चे मैसी नौमत नहीं आए, ये हमारी सोच होनी चाहिए, वो सर्कार इसको बहुत सिर्ज ले रही है, क्योंकि जहां 25 लाग बच्चों का भष्षिक नाव पे लगा हूँ, आप सूछ सकते हो कि 25 लाग बच्चों में से 156 लाग बच्चे जो थे, लेवर वन भी, लेवर टू भी अग्जाम दी है, उमें क्या भीतती होगी, क्या भीतती हैं राजनेती में, जिनको कुछ समझ ही नहीं है, राजनेती की, बड़े बड़े नेता बन गए, बीजी भी अंदर, वो ऐसे इसे इस्ट्रेमिन देते मुझे तो हरसी आती है, कोई केंद्री मन्त्री मना बैठा है, कोई राजिय में आप बड़े पताउं बैठे वे हैं, इनको पूछो याद, थोड़ा बहुत तो कम से कम, चिंतन करो, मनन करो, जानकारी पहरे प्राद करो, फिर बोलना शुरू करो, बोले जारे हैं, बोले जारे हैं, कोई मतम नहीं निकलता हैं, लोग कनफीर होते हैं, बड़े बच्चे, जो आर वेरोजगारी की समझ्या, इससे की आगे, आपके जो है भरते हैं, रुग जाएं, इसी बहान है, और भरते बहुत लंबे तुम्हें तो होई नहीं, पहली भी देख रहे हो, आप लोग, दो साल, तीन साल, चार साल भरते हैं, देजी सोहरी राजस्तान के लिए, आर प्याश्टी के भी, हमने आके उन क्या कर लिया, हमने तो गंबीरता से लिया है, जाज शुरू करी और पकड़े भी गए लोगा, ताप सोच सकते हो कि कौंगेश की सरगार पूरी तरह गंबीरता से इस केस को ले रही है, मैं अपील करना जाओंगा, जाए वो पक्स हो, जाए भी पक्स हो, जाए कोई रखती जाएं, सुजाव दें, कि सरकार को ये काम और करना ये जिस्ते की भवश्य में ये नौमत नहीं आए, तो मुझे समझ मानता, मैं वेलकम करूंगा उनके सुजाओं को, उसकी बजाए खाली आप आलोस ना करते जाओ, ऐसा महुर बना दो को सीबी की बात कर रहा है, कोई परते हैं, वो भी रुख जाएगी, तो एक तब दमने एक लाग शादी लोगों को नौक नोकित देदी है, नब्य हजार के आएसपास नोकरे चल रही है, क्या उन नोकरे रोग दें लोग, ये कोई सोच नी पारा और आलोसा के जा रहे हैं, जैलो साफ, बीपी जारोली की देखिये बात, इसमें कोई रख्ती विशेशी बात नहीं है, अप्रा दिक लापर रही भी बहुत बड़ा कार्ण होता है, हमने ये प्रयाश किया है, कि जिसने जिसकी हर गलती किमत मांगती मैंने बहुत पहले का था, बीच साल पहले मैं पहली बार मुख्यमंति बना, तो इस संटेंज को इंडिया टूरिय ने कोड भी किया था, फिर रिपिट करना जाता हूं, हर रख्ती कि जिंदगी में हर गलती किमत मांगती है, हर शित्र में और इसलिए जिसने गलती किमत चुकाने पड़ेगी